हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं अच्छे होंगे। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है going concern concept. Going concern concept. Friends, जैसा कि आपको पता होगा, कभी अभी हम लोग accounting concept पढ़ रहे थे। पिछले दो क्लास में हमने accounting concept के बारे में पढ़ा। हम ऑलरेडी दो accounting concept को डिस्कस कर चुके हैं। वो accounting concept है business entity concept, business entity concept और money measurement concept, money measurement concept. तो accounting concept के दो कॉन्सेप्ट हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट और मनी मेजरमेंट कॉन्सेप्ट। तो चलिए एक बार ब्रीफली गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट में को समझने से पहले, आगे बढ़ने से पहले बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट और मनी मेजरमेंट कॉन्सेप्ट को का एक ब्रीफ ले लेते हैं। फ्रेंड्स, बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट में हमने बताया था कि बिजनेस और मालिक बोथ आर सेपरेट एंटिटी, यानी कि बिजनेस में मालिक और बिजनेस दो अलग-अलग व्यक्ति होते हैं और सारे ट्रांजैक्शंस बिजनेस के बुक्स में किए जाते हैं, बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से किए जाते हैं। वहीं पर मनी मेजरमेंट कॉन्सेप्ट में हमने बताया था कि केवल वैसे ट्रांजैक्शंस और इवेंट्स को बुक्स में रिकॉर्ड किया जाता है जिन्हें हम मॉनेटरी टर्म्स में मेजर कर सकें या एक्सप्रेस कर सकें, यानी कि पैसे के रूप में उसे लिख सकें, उसे व्यक्त कर सकें। आपको अगर बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट या मनी मेजरमेंट कॉन्सेप्ट को समझना है अच्छे से तो हमारे पहले वीडियोस को जाके देखिए, हम आशा करते हैं आप बिल्कुल समझ जाएंगे। तो चलिए आज के टॉपिक को, जो कि गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट है, टॉपिक को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं। तो हमारा टॉपिक है गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट। फ्रेंड्स, जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, गोइंग कंसर्न यानी कि जो चलता रहे, गोइंग कंसर्न यानी कि जो चलता रहे। According to this concept, business will continue to exist in the long period in future. मतलब इस कॉन्सेप्ट के अनुसार बिजनेस जो है वो लॉन्ग रन में, लॉन्ग टर्म में भी चलता रहेगा। According to this concept, business will continue to exist in the long period in future. मतलब कि बिजनेस भविष्य में भी लगातार चलता रहेगा इस कॉन्सेप्ट के अनुसार।
Transactions in the books of the businesses are recorded based on the assumption that enterprises will continue. कहता है कि इस कॉन्सेप्ट के अनुसार ट्रांजैक्शंस को बुक्स में रिकॉर्ड किया जाता है कि बिजनेस जो है वो भविष्य में चलता रहेगा। ट्रांजैक्शंस भी रिकॉर्ड किए जाते हैं इस कॉन्सेप्ट को ध्यान में रख के कि बिजनेस जो है वो भविष्य में चलता रहेगा। Under this concept it is assumed that business will not be liquidated in foreseeable future. इस कॉन्सेप्ट के अनुसार कहता है कि इस एजम्पशन पर बिजनेस को निकट भविष्य में या भविष्य में लिक्विडेट या वाउंड अप नहीं किया जाएगा, मतलब कि बंद नहीं किया जाएगा। ये कॉन्सेप्ट यही कहता है। तो अगर हम इस कॉन्सेप्ट को समराइज करें, अगर इस कॉन्सेप्ट को हम समराइज करें गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट को, कि business will continue to exist in the future, business जो है भविष्य में चलता रहेगा और ट्रांजैक्शंस भी इसी कॉन्सेप्ट के बेसिस पर किया जाता है कि बिजनेस जो है वो चलता रहेगा and there is a no intention to liquidate और curtail the operation of the business. ऐसी कोई मंशा नहीं होती है कि बिजनेस को निकट भविष्य में बंद कर दिया जाए या उसे रोक दिया जाए। तो ये कॉन्सेप्ट बस यही कहता है कि बिजनेस जो है वो भविष्य में चलता रहता है, चलता रहेगा। आइए आगे बढ़ते हैं। अब आइए एक एग्जाम्पल से इसे समझते हैं। गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट एग्जाम्पल है कि fixed assets are recorded at their original cost and depreciation is charged on these assets without keeping in mind the market value. देखो दोस्त, फ्रेंड्स, बिजनेस में कोई एसेट्स खरीदी जाती है तो क्या ये सोच के खरीदी जाती है कि इस इस एसेट्स का यूज हमें कुछ दिन के लिए करना है? नहीं, ऐसा नहीं होता है। कोई भी एसेट्स बिजनेस में खरीदा जा रहा है तो ये मान के खरीदा जाता है कि इसे हम लॉन्ग पीरियड तक बिजनेस में यूज करेंगे, इसे हम लॉन्ग पीरियड में तक बिजनेस में यूज करेंगे। Fixed assets are recorded at their original cost. कहता है कि फिक्स्ड एसेट्स को हम उसके ओरिजिनल कॉस्ट पे बुक्स में रिकॉर्ड करते हैं and depreciation is charged on these assets, और ऐसे एसेट्स पर हम डेप्रिसिएशन चार्ज करते हैं। डेप्रिसिएशन क्या होता है इसके बारे में आगे हम डिटेल में चर्चा करेंगे।
और हम मार्केट वैल्यू को ध्यान में नहीं रखते हैं। तो देखो कहता है कि मान लो किसी मशीनरी का कॉस्ट है एक लाख रुपए, मशीनरी का कॉस्ट है एक लाख रुपए, एक्सपेक्टेड लाइफ ऑफ एसेट्स है दस साल। हम मानते हैं कि ये जो मशीनरी है दस साल तक बिजनेस में चलेगी। हमारा एक्सपेक्टेड लाइफ क्या है कि दस साल जो है वो मशीनरी चलेगी। कॉस्ट इज स्प्रीडेड, मतलब कहता है कि अब ये समझो, मान लो मान लो हमने कोई एसेट्स खरीदा, यहां पे हमने कोई एसेट्स खरीदा एक लाख रुपए और हमारा एसेट्स चलता है एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और दस। ये मान लो year one, year two, year three, year four, year five, year six, year seven, year eight, year nine और ईयर टेन। तो हमने ईयर वन में यहां पे एक एसेट्स खरीदा एक लाख रुपए का और हम मानते हैं कि ये जो एसेट्स है वो दस सालों तक चलेगी, ये जो एसेट्स है वो दस सालों तक चलेगी। तो देखो अकॉर्डिंग टू this concept हम ये मान के एसेट्स को परचेस कर रहे हैं कि इस एसेट्स को हम बिजनेस में दस सालों तक यूज करेंगे, मतलब कि बिजनेस जो है वो भविष्य में भी चलता रहेगा। तो क्या इस एसेट्स को खर्चे मान के हम पूरे इसी साल में खर्च में दिखा दें ईयर वन में? तो नहीं, इस एसेट्स को स्प्रीड कर दिया जाता है। कॉस्ट इज स्प्रीडेड, कॉस्ट को स्प्रीड मतलब कि बांट दिया जाता है इसके एक्सपेक्टेड लाइफ में। तो हम क्या करेंगे कि जब हम कॉस्ट को एक लाख रुपए को इसके एक्सपेक्टेड लाइफ से डिवाइड करेंगे तो हमारा इस एसेट्स को यूज करने का कॉस्ट पर ईयर, इस एसेट्स को यूज करने का कॉस्ट पर ईयर टेन थाउजेंड होगा। मतलब इस एसेट्स का बेनिफिट हम दस सालों तक ले रहे हैं, तो इस एसेट्स को यूज करने का कॉस्ट दस सालों तक प्रति ईयर प्रति वर्ष दस हजार रुपए होगा। तो हम हर साल दस हजार रुपए, हम हर साल दस हजार रुपए खर्चे के रूप में दिखाएंगे। हम हर साल दस हजार रुपए खर्चे के रूप में दिखाएंगे।
हर साल दस हजार रुपए। तो क्या होगा, देखो दसवें साल में इस एसेट्स का वैल्यू शून्य हो जाएगा। मतलब कि हर साल हमने दस हजार रुपए की, दस हजार रुपए का बेनिफिट इस एसेट से लिया और उस बेनिफिट को ही अपने प्रॉफिट और लॉस में खर्च के रूप में दिखाएंगे। हर साल दस दस हजार रुपए हम खर्च के रूप में दिखाएंगे। तो कहता है amount chargeable to PL account rupees ten thousand, हर साल हम दस हजार रुपए अपने प्रॉफिट एंड लॉस में खर्चे के रूप में दिखाएंगे। तो इस एसेट्स को हम क्या मान के हमने खरीदा था बिजनेस में कि the business will continue to exist in future, business जो है वो फ्यूचर में चलता रहेगा। और दोस्तों अभी बात हुई थी कि डेप्रिसिएशन चार्ज किया जाता है, आगे हम एक डेप्रिसिएशन का पूरा चैप्टर है उसको डिटेल में वहां पे समझेंगे। अभी हम समझते हैं कि हर साल ये जो दस हजार रुपये हम चार्ज कर रहे हैं यही डेप्रिसिएशन है, यही डेप्रिसिएशन है। डेप्रिसिएशन फ्रेंड्स अगर आप सामान्य भाषा में समझे जाएं तो कुछ नहीं है, जो एसेट्स का कॉस्ट होता है उसको जब हम एक्सपेक्टेड लाइफ से डिवाइड कर देते हैं तो जो अमाउंट निकल के आता है वही डेप्रिसिएशन होता है। The cost of assets is divided between the expected life on assets is called depreciation. तो फ्रेंड्स समझ गए होंगे आप कि गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट क्या है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, एक और कॉन्सेप्ट को समझते हैं। अब है friends accounting period concept. Accounting period concept, accounting period concept कहता है true result of any business can be ascertained only when its operation is completely wound up, because business is assumed to be continued indefinitely for long period. कहता है दोस्तों कि किसी भी बिजनेस के एक्चुअल रिजल्ट जो है, आज हमने कोई बिजनेस किया और 10 सालों के बाद उस बिजनेस को बंद कर रहे हैं, तो एक्चुअल में उस बिजनेस से हमने क्या कमाया हम तभी, हम कब जान पाएंगे? 10 साल के बाद जब हम उसे बंद कर रहे होंगे तब हम एक्चुअल रिजल्ट, हमने 1 लाख लगाया था और उस 10 साल के बाद हमने क्या कमाया हम तभी जान पाएंगे।
इस पॉइंट में यही बात कही जा रही है कि the true result of any business can be ascertained only when it is operation is completely wound up. कह रहा है कि किसी भी बिजनेस का ट्रू रिजल्ट हम तभी जान पाते हैं जब उस बिजनेस को वास्तव, वास्तविक रूप में बंद कर दिया जाए, खत्म कर दिया जाए, जब बिजनेस समाप्त हो गया तभी हम उस बिजनेस से एक्चुअल हमने क्या कमाया वो हम जान पाएंगे। Because business is assumed to be continued indefinitely for a long period, क्योंकि हम ये मानते हैं कि बिजनेस जो है वो भविष्य में लॉन्ग पीरियड के लिए चलता रहेगा। तो उस, अगर कोई बिजनेस हम शुरू कर रहे हैं तो उस बिजनेस से एक्चुअल में हमने क्या कमाया हम तभी जान पाएंगे जब जिस दिन हमने बिजनेस शुरू किया और जिस दिन हम बिजनेस बंद कर रहे हैं, तो बंद करने के दिन जो भी रिजल्ट होगा, जब हमने शुरू किया था उससे कंपैरिजन करेंगे तो हमने क्या कमाया क्या गवाया, मतलब हमारा बिजनेस में क्या प्रॉफिट हुआ क्या लॉस हुआ, वास्तव में हम उसी दिन जान पाएंगे। लेकिन फ्रेंड्स, क्या प्रैक्टिकली ये पॉसिबल है कि हम अपने बिजनेस के प्रॉफिट और लॉस को जानने के लिए इतनी लंबी अवधि तक रुकें? क्या प्रैक्टिकली ये पॉसिबल है कि हम अपने बिजनेस के प्रॉफिट और लॉस को जानने के लिए इतनी लंबी अवधि तक रुकें? अगर कोई बिजनेस 20 सालों तक चल रहा है तो क्या हम उस बिजनेस के रिजल्ट को जानने के लिए, एक्चुअल रिजल्ट को जानने के लिए क्या 20 सालों तक हमें रुकना पड़ेगा? तो नहीं, प्रैक्टिकली ऐसा नहीं होता है। कहता है ascertainment of result after a very long period will be of no use from the point of view of the managers, investors और other users to take decisions and corrective measures. कहता है कि किसी भी बिजनेस के प्रॉफिट और लॉस को निकालने के लिए अगर इतनी लंबी अवधि तक रुका जाए तो इस रिजल्ट का कोई यूज नहीं होगा मैनेजर्स के लिए, इन्वेस्टर्स के लिए, उनके दृष्टिकोण से डिसीजन मेकिंग करने के लिए या करेक्टिव मेजर्स करने के लिए। अगर हमारे बिजनेस में ग्रोथ नहीं हो रहा तो क्या हम 20 साल के बाद रिजल्ट निकाल के चेक करेंगे कि क्यों ग्रोथ नहीं हो रहा? तो नहीं, ऐसा नहीं किया जाता, ऐसा नहीं किया जाता। अगर कोई बिजनेस है तो हम क्या कहते हैं, मान लो ये बिजनेस की अवधि है, ये बिजनेस पीरियड, यहां बिजनेस स्टार्ट हुआ और यहां एंड हुआ, यहां समाप्त हो रहा है, वाउंड अप हो रहा है। तो हम क्या करते हैं, हम बिजनेस के पीरियड को छोटी-छोटी अवधि में बांट देते हैं और हर अवधि में, हर अवधि में प्रॉफिट और लॉस फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाते हैं। हर अवधि में, हर अवधि में प्रॉफिट एंड लॉस और बैलेंस शीट बनाते हैं।
यहां हमने बना के देख लिया, मान लो इस पहले साल में हमें क्या प्रॉफिट क्या लॉस हुआ, हम क्या गलतियां कर रहे हैं, अगर हमारा प्रॉफिट नहीं बढ़ रहा है तो किन कारणों से नहीं बढ़ रहा है, हमारा ग्रोथ नहीं हो रहा है तो किन कारणों से नहीं हो रहा, अगर ऐसा हो रहा है तो हम उसे दूसरे, दूसरे साल में सुधार सकते हैं, डिसीजन मेकिंग कर सकते हैं। तो यही कह रहा है कि ascertainment of result after a very long period, अगर हम बहुत लंबी अवधि के बाद यहां जाके अगर हम अपने प्रॉफिट और लॉस निकालेंगे बिजनेस के, फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाएंगे, तो ये मैनेजमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से किसी काम का नहीं होगा। हम ना करेक्टिव मेजर्स ले सकते हैं, ना कोई डिसीजन मेकिंग कर सकते हैं। तो इसलिए कहता है कि अकाउंटिंग पीरियड की अवधि को छोटे-छोटे टुकड़ों में बांट दिया जाता है। वो छोटे टुकड़े 12 महीने के हो सकते हैं, 6 महीने के हो सकते हैं, 3 महीने के हो सकते हैं। तो ये अकाउंटिंग पीरियड कॉन्सेप्ट इसी बारे में है कि हम अपनी बिजनेस की अवधि को, अकाउंटिंग पीरियड को छोटे-छोटे टुकड़ों में बांटकर फाइनेंशियल रिजल्ट एसर्टेनमेंट करते हैं, उसका, उसको कैलकुलेट करते हैं ताकि हम इंपॉर्टेंट डिसीजन मेकिंग और करेक्टिव मेजर्स ले सकें। तो आशा करते हैं अकाउंटिंग पीरियड कॉन्सेप्ट आप समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं फ्रेंड्स। देखिए यहां पे क्या कहता है कि hence it becomes important that business span be divided into periodic intervals to know the profit loss of the business. अभी जो पिछले स्लाइड में हमने उदाहरण के माध्यम से समझाया था कि ये जरूरी है कि हम अपने बिजनेस, अ, के अकाउंटिंग पीरियड को छोटे-छोटे स्पैन्स में बांट दें और हम अकाउंटिंग रिजल्ट निकालें, प्रॉफिट एंड लॉस निकालें, बैलेंस शीट बनाएं। वो पीरियोडिक इंटरवल्स क्या हो सकते हैं? वो 12 महीने का हो सकता है, 6 महीने का हो सकता है, 3 महीने का हो सकता है। मतलब हम 12 महीनों पर आप देखते होंगे बड़ी-बड़ी कंपनियों का क्वार्टरली रिजल्ट पब्लिश किया जाता है, 6 मंथ पे रिजल्ट पब्लिश किया जाता है और ईयरली रिजल्ट भी पब्लिश किया जाता है। ज्यादातर कंपनियां 12 महीनों का पीरियड अडॉप्ट करती हैं, ज्यादातर कंपनियां 12 महीनों का पीरियड को अडॉप्ट करती हैं फाइनेंशियल रिजल्ट कैलकुलेट करने के लिए। और कहता है कि as per the income tax law it is mandatory to adopt financial year that is April to March. कह रहा है इनकम टैक्स लॉ के अनुसार ये कंपलसरी है, ये मैंडेटरी है कि कंपनियां बिजनेस अकाउंटिंग पीरियड के रूप में फाइनेंशियल ईयर को फॉलो करें। और दोस्तों आपको पता होगा कि फाइनेंशियल ईयर अप्रैल और मार्च होता है, अप्रैल से लेके मार्च का पीरियड 12 महीनों का पीरियड होता है। तो as per income tax law it is mandatory to follow financial year as accounting period by the companies और बिजनेसेस। तो आप अकाउंटिंग पीरियड कॉन्सेप्ट बहुत ही आसान है, समझ लीजिए कि अपने अकाउंटिंग पीरियड को प्रॉफिट और लॉस कैलकुलेट करने के लिए, फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाने के लिए अकाउंटिंग पीरियड को छोटे-छोटे इंटरवल्स में बांट के हम प्रॉफिट और लॉस निकालते हैं, यही अकाउंटिंग पीरियड कॉन्सेप्ट है। तो फ्रेंड्स, आशा करते हैं कि अभी बताए गए दोनों accounting concept आपको समझ में आ गए होंगे, गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट और अकाउंटिंग पीरियड कॉन्सेप्ट। तो चलिए आज इस वीडियो को यहीं पर विराम देते हैं। हमारे वीडियोस को लाइक और शेयर कीजिए, इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों, सगे संबंधियों और मित्रों के साथ शेयर करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें। आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।